Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो DMER में जो वैकेंसी रिलीज़ हुई थी फार्मासिस्ट की, टोटल पोस्ट आपकी 169 पोस्टें रही थी। तो इसमें जो है आपका दो शिफ्टों में एग्ज़ाम कराया गया था। तो पहली शिफ्ट और दूसरी शिफ्ट में जो है काफ़ी ज़्यादा आपको नॉर्मलाइजेशन देखने को मिल सकता है। काफ़ी प्रश्नों में जो है ऑब्जेक्शन भी जो है कराया गया है। तो इसमें हम देखेंगे Expected Cut Off कितनी रहने वाली है और कितने जो है आपके प्रश्नों को जो है डिलीट किया जा सकता है। जहाँ तक अभी लग रहा है कि जो दूसरी शिफ्ट है, जो सेकंड शिफ्ट है, उसमें जो है आपका नॉर्मलाइजेशन देखकर काफ़ी जो आपके मार्क्स हैं वो बढ़ाए जा सकते हैं और पहली शिफ्ट के मुकाबले दूसरी शिफ्ट में आपको काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न जो रहेंगे इनमें नॉर्मलाइजेशन कराया जाएगा। उसके बाद देखेंगे Expected Cut Off जो कि लोगों के द्वारा बताई गई है कि इतनी कट ऑफ हमारी गई है, इतने मार्क्स हमारे आ रहे हैं, तो वो भी डाटा आपके सामने हम शेयर करेंगे। तो यहाँ पे आप कुछ क्वेश्चंस देख सकते हैं जो कि ऑब्जेक्शन लगाए जा सकते हैं इवनिंग की शिफ्ट के। तो पहला क्वेश्चन आपका इंडियन फार्माकोपिया कमीशन जो है आपका हैज़ बीन सक्सेसफुली जो है operational as an autonomous body from, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका 1 जनवरी 2009 रहेगा। ठीक है, तो ये रहने वाला है। सेकंड क्वेश्चन आप देखें, इसका जो है आपका जो टेम्परेचर इसमें पूछा गया था ड्रग्स का स्टोर्ड एट टेम्परेचर, तो ड्रग्स जो स्टोर की जाती है वो आपका 20 टू 30 डिग्री सेल्सियस में की जाती है, तो ये भी इसका सही उत्तर रहेगा। तो इनमें आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। इसके बाद जो है एक्यूट जो आपकी किडनी इंजरी है तो उसमें एडवर्स ड्रग रिएक्शन जो होती है उसके लिए जो राइट आंसर आप देखें मेजोनम जो है आपका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके के ऑब्जेक्शंस जो है आपको देखने को मिलेंगे। तो फोर्थ आप देखें, to help a person suffering from a physiological disorder, तो इसमें कौन सा जो है इम्पोर्टेंट नहीं है, तो इसमें डिटॉक्सिफिकेशन जो है राइट आंसर रहेगा। Then इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, waste sharp can be treated by a dry heat sterilization at a temperature not less than, तो कितना टेम्परेचर जो है नहीं होना चाहिए, जो कि 160 सेल्सियस जो है इसका सही उत्तर रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके के प्रश्न रहेंगे। और लास्ट हम देखें, which among of the following drug is correct match with the adverse drug reaction, तो इसमें आपका जो किडनी में रहता है एक्यूट ड्रग इंजरी, जो कि पहले भी ये प्रश्न आया था, तो टोटल 6 प्रश्न हैं जिसमें कि ऑब्जेक्शन लगाया जा सकता है, जिनको या तो डिलीट कर दिया जाएगा या फिर सभी को बोनस दे दिया जाएगा। ठीक है, तो ये आपके टोटल रहेंगे जो कि आपके फार्मासिस्ट की इवनिंग के शिफ्ट रहेंगे। ठीक है, जो शाम की शिफ्ट थी उसके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कैंडिडेट्स ने अपने मार्क्स बताए हैं गूगल फॉर्म में, तो वो आप देख सकते हैं कि किस तरीके के उनके मार्क्स बन रहे हैं, जिसमें कि एससी कैटेगरी के 122 हैं, ओपन फीमेल के 110 हैं, ईडब्ल्यूएस के 112 हैं, एनटीसी।
जो कि 120 तक जो है इसमें आपको मार्क्स दिखेंगे। तो ये इनके एक्चुअल मार्क्स हैं जो इनने आंसर की से मैच करके जो है निकाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ई डब्ल्यू एस में 46 तक आपको मार्क्स दिखेंगे, ई डब्ल्यू एस में 32 तक भी मार्क्स दिखेंगे, ओपन कैटेगरी में 46, ठीक है, ओपन कैटेगरी से 46 मार्क्स हैं। और यहाँ पे देखें तो हाईएस्ट आप लोगों को जो है N T D, N T D में आपको 130 तक, 130 तक आपको मार्क्स दिखेंगे। ओपन कैटेगरी में 138 है, 42 है, ठीक है। ई डब्ल्यू एस में काफ़ी ज़्यादा आपको ज़्यादा कट ऑफ जाने की चांसेस रहेंगे। तो ये आपके जो है मार्क्स रहेंगे। इसके बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं गूगल फॉर्म में, जिसमें कि आपके जनरल के 142 तक हैं, 134 भी आपको देखने को मिलेगा। जो फर्स्ट शिफ्ट है जिसमें कि 122 मार्क्स जो हैं रहेंगे। तो इसी तरीके से काफ़ी अच्छी जो है इस बार कट ऑफ आपको देखने को मिल सकती है। तो पूरा हम Expected Cut Off पर भी बात करेंगे। तो एनटीसी में आपके 144 तक आप जो कैंडिडेट्स हैं वो अपने को सेफ समझ के चल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इतने लोगों ने अपने जो मार्क्स हैं वो बताए हैं। और यहाँ पे आप देखें टोटल जो है आपके 134, देखिए एस टी कैंडिडेट्स के 134 आ रहे हैं। तो ये आप समझ सकते हैं कि कितनी जो आपके मार्क्स हैं वो रहेंगे। तो टोटल आपका जो ये डाटा प्रोवाइड हुआ है वो 151 कैंडिडेट्स ने अपना डाटा दिया है, जिसमें कि आपके देख सकते हैं ओबीसी में भी आपको 124 तक देखने को मिल रहे हैं। तो ये आपका जो है एक्चुअल डाटा है जो लोगों द्वारा बताया गया है कि हमारे इतने मार्क्स आ रहे हैं। तो अब हम बात करेंगे Expected Cut Off पर कि किस तो कट ऑफ की अगर हम बात करें तो कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं जो डाटा प्रोवाइड हुआ है लोगों द्वारा। तो अभी जो जनरल की ओपन से जो कट ऑफ है अनरिजर्व कैटेगरी की जो बन रही है वो 140 तक आपकी कट ऑफ बन रही है। एक दो नंबर आप लोग ऊपर नीचे कर सकते हैं। ई डब्ल्यू एस में भी साम आपका जो है सेम रहेगा, 140 के करीब करीब आपको देखने को मिलेगा। 130 या 140 के बीच में आपको ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की कट ऑफ रहेगी। ओबीसी की 136 तक आपको कट ऑफ दिखेगी। फीमेल की 134, एक सौ चौंतीस तक कट ऑफ दिखेगी, जो कि अब घटकर 128 जो है हो गई है। इसी तरीके से एसटी कैंडिडेट्स की 120 तक आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी। इसके बाद जो आपका एसटी के बाद फिजिकल हैंडीकैप है 110 तक रहेगी। और यहाँ पर आपके स्पोर्ट्स पर्सन की जो कट ऑफ है वो आपकी 110 तक रहेगी। तो नॉर्मलाइजेशन जो है होगा, ठीक है। तो दूसरी शिफ्ट में नॉर्मलाइजेशन हो सकता है, जिसमें कि कुछ प्रश्नों को जो है कैंसिल कर दिया जाएगा या फिर उसको डिलीट करके बोनस दे दिया जाएगा। तो ये आप लोग मान के चल सकते हैं। तो ये आपकी कट ऑफ रहने वाली है। तो आप लोग भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपके जो हैं कितने मार्क्स बन रहे हैं, कितने एक्सपेक्टेड मार्क्स बन रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल में नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। लेटेस्ट अपडेट आपको हम प्रोवाइड कराएंगे। रिजल्ट कब तक आएगा उस पर भी हम बात करेंगे। तो अभी आपकी जो Expected Cut Off है यही रहेगी। तो आप लोग चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।